So guys अभी आप ये जो आवाज़ सुन रहे हो ना, ये सिर्फ और सिर्फ मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ अपने smartphone का microphone इस्तेमाल करके। विश्वास नहीं हो रहा ना, इतनी क्लियर रिकॉर्डिंग, इतनी क्रिस्प एंड क्लियर। और सोचो अगर आप इससे अपने सॉन्ग के वोकल्स या रिकॉर्ड करते हो या गाना रिकॉर्ड करते हो तो कितना स्टूडियो क्वालिटी में होगा। और आप अपने फ़ोन की रिकॉर्डिंग देखो कितनी इन अनक्लियर होता, क्या होता भैया, मेरे को इंग्लिश नहीं आती, सॉरी। तो यहाँ पर गाइज मैं क्या इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। और मैंने कुछ ऐसी सेटिंग्स बताई हैं आपको जिससे आप जो है अपने smartphone से ही ऐसी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो कौन सा रिकॉर्डर मैंने यूज़ किया, क्या सेटिंग्स आपको करनी है, सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहना। यहाँ पर इसके बाद से जो मेरी आवाज़ आएगी इंट्रो के बाद वो स्क्रीन रिकॉर्डर से आएगी, आप बिल्कुल कंपैरिजन कर सकते हो। लाइव मैंने यहाँ पर आपको इसी से रिकॉर्ड करके आउटपुट दिया है। तो भैया वीडियो को एंड तक देखना, जल्दी से जल्दी यार लाइक कर देना, सभी के साथ वीडियो को शेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, और सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ऐसी वीडियोस यहाँ पर आती रहेंगी। मैं बता दूं मैं Dolby on का यूज़ कर रहा हूँ, जी हाँ, इस बारे में मैंने पहले भी कई वीडियोस बनाई है, आप देख सकते हो, बेस्ट रिकॉर्डर है। क्यों, वीडियो में एंड तक बने रहो जानने के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पर हम जो है अभी अब बात कर रहे हैं Dolby on के बारे में, ठीक है। यहाँ पर अगर आप कोई और रिकॉर्डर यूज़ करते हो like high Q M P three recorder, तो उसमें मैं आपको बता दूंगा सेटिंग्स, लेकिन आप Dolby on use करें, इस पर मैंने वीडियोस भी बनाई है। एंड्रॉयड के लिए बेस्ट रिकॉर्डिंग application आपको ये देता है। तो हम Dolby on को ओपन करेंगे और देखते हैं क्या सेटिंग्स हम लोग को करनी है।
Dolby on. Start recording. Dolby on. Make details.
और अ, अग, अ, एक और चीज़ यहाँ पर, अगर आप अपने फ़ोन का जो बाय डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डर आता है वो यूज़ कर रहे हो फिर कुछ मत करना, फिर बढ़िया चलता है दोस्तों, है ना। उसमें आपको अगर आपको कुछ रिकॉर्डिंग करना है तो ये ऐप डालना ही पड़ेगा आपको। हम आगे चलेंगे।
Track title. Track duration. Library. Settings. Button.
तो हम लोग को यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग्स में चलना है।
Dolby on demo video.
अब यहाँ पर आगे आगे हम स्वाइप करेंगे।
Watch it. Detect. Detect it. Spread the word. Share. Dolby. Rated group. Suggest. Audio options.
अब यहाँ पर हमको आई है मेन चीज़ें, audio options.
Detected. Text Dolby sound. How can music recorded with a mobile device sound this good?
तो यहाँ पर, अ, इसके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा कि डॉल्बी साउंड कैसे जो है आपका म्यूज़िक रिकॉर्ड होता है डॉल्बी की मदद से। म्यूज़िक यानी कि आपकी आवाज़, इस पर हम क्लिक करके देखते हैं।
Learn more about.
Learn more पे आपको क्लिक करना है।
Back. Dolby sound.
अब देखिए यहाँ पर आप इसको ध्यान से पढ़िए, आप ये पढ़ेंगे तभी आपको आगे की सेटिंग समझ में आएंगी।
We make sounding great easy. Here's how.
ठीक है, इन्होंने साउंड, अ, को जो है इजी कर दिया है, अब बताएंगे कैसे।
Enhance the mic. We've analyzed thousands of songs to adapt your recording to the ideal frequency response curve and dynamics of music from every genre. So you sound rich and crisp even when recording with just your mobile device.
बिल्कुल ये सही बात है। इन लोगों ने जो है ना थाउजेंड्स ऑफ सॉन्ग्स को एनालाइज किया है कि उनमें जो है किस तरह की जो फ्रीक्वेंसीज है वो रिकॉर्ड होती है। तो इन्होंने जो इनका माइक है, मतलब आपके फ़ोन से जो रिकॉर्ड करेगा, इसको जो है एनालाइज कर दिया है, इन्हेंस कर दिया है, जिससे कि आपको रिच क्वालिटी की साउंड जो है प्रोवाइड होगी। Very nice.
Clean up the track, noise reduction, de-essing, and fade Slash fade out help. Elevate only the sounds you want.
तो यहाँ पर ये अपने इफेक्ट्स के बारे में आपको बता रहे हैं कि आपको इसमें नॉइज रिडक्शन मिलेगा, कंप्रेस मिलेगा, इन सब के बारे में वीडियो बना चुका हूँ। इफेक्ट्स के बारे में आज हम बात नहीं करेंगे, जिससे आपका साउंड और बेटर हो जाए।
Expand sound. Dolby's unique dynamic and stereo widening give your track more tone and space.
ठीक है, जो डॉल्बी का डायनामिक स्टेरियो माइक है ये आपके सॉन्ग को जो है और बढ़िया स्पेस देगा। ठीक है,
Equalize audio levels. Limiting and compression designed for live sound capture prevent distortion and keep your volume in range.
तो यहाँ पर आप इसको कंप्रेस कर सकते हो, इक्वलाइजर एडजस्ट कर सकते हो, जिससे कि डिस्टॉर्सिंग ना हो, डिस्टो मेरे को नहीं आ रहा बोलना, इसका मतलब ये होता है आवाज फुल में फट रही होती है दोस्तों, तो ये ना हो।
Stop recording button. Windows.
ठीक है, इतना कुछ इन लोगों ने बताया। चलिए अब अपन सेटिंग्स देखते हैं, फिर बाद में हम आपको लास्ट में एक रिकॉर्डिंग भी सुनाएंगे।
Connect with SoundCloud button. Connect. Detected. Learn more about lossless audio. Off. Detect. Off. Countdown. Switch. Det- learn more about Dolby Sound.
यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया था, आगे चलेंगे।
Detected. Text countdown. Add a 3-2-1 countdown timer before your recording or live stream begins.
ये आपको जरूर रखना चाहिए काम डाउन, जिससे कि आपके TalkBack की आवाज <clears throat> ना आए स्टार्टिंग में। ठीक है, अगर आप इसको नहीं रखते तो ये TalkBack की स्टार्टिंग की आवाज भी कैप्चर करता है। तो ये तीन दो सेकंड कितना आपको काम डाउन रखना है उसके बारे में है। केवल रिकॉर्डिंग स्टार्ट होने से पहले तीन सेकंड तक वो काम डाउन होगा।
Off.
इसको ऑन करेंगे हम, इस पर आप जाके सेट कर सकते हो
On. Detected. Up. On. Count.
क्या वो कितना रखना है। चलिए हमने इसको ऑन कर दिया, अभी हम आगे देखते हैं। ये कोई रिकॉर्डिंग रिलेटेड सेटिंग नहीं थी, बट मैंने आपको एडिशनली बता दी।
Detected. Text lossless audio. Record uncompressed 48 kilohertz 16-bit WAV files.
ये आती है बहुत महत्वपूर्ण चीज, इसका मतलब है लॉलेस लॉसलेस ऑडियो। यहां पर यदि आप इसको ऑन रखते हो, ये ऑफ है, यदि हम इसको ऑन करते हैं तो अब हमारी लॉसलेस ऑडियो रिकॉर्ड होगी, मतलब अनकंप्रेस्ड ऑडियो रिकॉर्ड होगी फोर्टी एट किलो हर्ट्स में और सिक्सटीन बिट पर सेकेंड।
Off. Lossless audio. Switch. On.
तो यहाँ पर इसको मैं इतना टेक्निकल टर्म में जाऊंगा नहीं, सिंपल सा मतलब समझाऊंगा। इससे आप हाई क्वालिटी में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अगर आप इसको बंद रखते हो तो यहाँ पर ये कंप्रेस्ड रिकॉर्डिंग करता है, जिसका कि साइज बहुत कम होता है और यहाँ पर ये आपकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन इसमें ये वाव फाइल्स बनेंगी और वाव फाइल सबसे क्लियर फॉर्मेट माना जाता है ऑडियो में। लेकिन इसमें बस प्रॉब्लम ये है कि आपकी ऑडियो बहुत ज़्यादा एमबी की बनेगी। मतलब पाँच मिनट की अगर आप रिकॉर्डिंग करोगे ऑफ करके तो वो सात एमबी की बनेगी, अगर इसको ऑन करके करोगे तो तीस एमबी की बनेगी। यहाँ पर लिखा भी हुआ है, इस पर मैं क्लिक करके दिखाता हूँ।
Learn more about lossless audio.
लेकिन अगर आपको एक स्टूडियो क्वालिटी रिकॉर्डिंग करनी है तो आपको एक बड़ा स्टोरेज वाला फ़ोन चाहिए ही होगा।
Back. Loss. With lossless audio, you can record uncompressed 48 kilohertz, 16-bit WAV files.
ठीक है, यहाँ पर यही लिखा है।
While this gives you even higher sound quality, it also increases the file size. So, keep an eye on your device's memory space.
ठीक है, तो ये बिल्कुल आपका साइज भी इंक्रीज करेगा। Okay,
Default 5 minutes song approx 7.5 MB.
है ना, वही लिखा है जो पाँच मिनट का सॉन्ग अप्रोक्सीमेटली सात एमबी का बनता है
Lossless 5 minutes song approximately 30 MB.
और लॉसलेस का जो सात मिनट का बनेगा।
Stop recording.
तो बस यही कुछ सेटिंग्स अब आप लोगों को करनी है। अब ये सेटिंग्स आपने कर लिया, अब यहाँ से हम बाहर आएंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है
Track title. Track. Mic details.
Mic details, इसको आपको एक बार ज़रूर चेक कर लेना है, ठीक है।
Back. But Xiaomi 22 and Xiaomi 2201117 Ti.
अभी Xiaomi का माइक इसने ले रखा है, आपने अगर कुछ एडिशनल कनेक्ट कर रहा होगा तो आपको ये माइक दिखाएगा, ठीक है। माइक ज़रूर चेक कर लेना, ठीक है।
Enhanced with Dolby Sound.
इनहेंस्ड विद Dolby साउंड है ये, मतलब इनहेंस्ड हो चुका है Dolby साउंड के साथ।
Learn more. Level check.
लेवल चेक यहाँ से आप कर सकते हो, हम लोग को करना नहीं है अभी, ठीक है।
Mic levels automatic.
यहाँ पर
Le- mic levels automatically optimized for the best sound.
है ना, अपने आप ऑप्टिमाइज हो जाता है बेस्ट साउंड के लिए,
Your mic is overloading. Try moving it away from you.
ठीक है। अगर आपका माइक ओवरलोडिंग हो रहा है तो उसको साइड कर लो अपने मुंह से, कह रहा है।
Recording tips.
रिकॉर्डिंग टिप्स यहाँ से आप ले सकते हो, हमको नहीं लेनी, हमने दे दिया आपको बहुत सारे टिप्स।
Stop recording.
ओके, तो अब ये सारी सेटिंग्स आपको मिलती है। अब मैंने कुछ रिकॉर्डिंग्स इसमें करके रखी है, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ विदाउट लॉसलेस और विद लॉसलेस, ठीक है। चलिए अपन
5 minutes. Track title. Mic. Duration. Library.
Live में चलेंगे।
Your tip. Track. Track title. Recording 20.
ये हम लोगों ने एक रिकॉर्डिंग करी थी बहुत पहले की और ये
Track title. Track 16. Recorded on 7 January Sunday.
आज की है सेवन जनवरी, और ये वाली सुनो
Track title. Recording 2023032 dash.
ज़ीरो थ्री टू टू, कब की है ये? मार्च की है। चलिए अपन इस पे आपको क्लिक करके सुनाते हैं, इसकी आप क्वालिटी सुन लेना।
Back. Re, re, up, ro, play. Off.
हम इसको प्ले करेंगे।
Play. Pause. Pause. Button.
तो दोस्तों अभी आप सुन सकते हो कि यहाँ पर हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, है ना, और यहाँ पर ये रिकॉर्डिंग काफी सिंपल सी हो रही है।
Play.
सुन लिया आपने क्वालिटी। अब हमने जो लॉस लेस ऑन करके रिकॉर्डिंग करी है वो सुनाते हैं आपको।
Track. M.
आपको हो सकता है फर्क ना पता लगे, लेकिन ध्यान से सुनोगे तो पता लगेगा।
Track. Track. Re, off. Ro, play.
अब अपन इसको प्ले करेंगे।
Dolby on. Re,
तो दोस्तों अभी हम Dolby ऑन से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। Let's check the mic.
make the duration. Stop.
बस इतनी है दोस्तों, ऐसी करती मैं टाइम पास। ध्यान से सुनो फिर से।
Dolby on. Re,
तो दोस्तों अभी हम Dolby ऑन से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। कितनी क्रिस्प एंड क्लियर रिकॉर्डिंग आ रही है। मैं दूसरी सुनाता हूँ एक बार फिर।
Track. M. Record. Record. Up. Rotate. Pause. Pause. Button.
तो दोस्तों अभी आप चल गया फर्क पता, अब तो चल ही गया होगा।
Play.
तो साइज इसका थोड़ा सा ज़्यादा बना है मेरी पहली वाली ऑडियो का, लेकिन उतनी ही ज़्यादा क्वालिटी भी क्रिस्प एंड क्लियर आई है। तो भैया हमेशा जब भी आप अपनी ऑडियो को एक्सपोर्ट करो एम पी थ्री में मत करना, डब्ल्यू ए वी फॉर्मेट में करना, जिससे उसकी क्वालिटी बरकरार रहे। अब यहाँ पर अंदर आप इफेक्ट्स भी लगा सकते हो, उस पर हम बाद में बात करेंगे। वैसे मैंने वीडियो बनाई है, आप देख सकते हो, है ना।
7 minutes. 20. Stop. Rec-
लेकिन, अ, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है Dolby ऑन application. अगर आपको एक रिकॉर्डिंग करनी है तो बेस्ट application है। तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग व्हाट्सएप से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।